निकम्मे, नालायक, फिर फेल हो गए तुम। हाय, ये मैंने दिन क्यों देखा जब तू पैदा हुआ था। अब क्या बनेगा तुम्हारा? ये देखो, ये देखो अपने करतूत, एक नंबर के जाहिल हो तुम। केमिस्ट्री में भी फेल हो, फ्यूचर बर्बाद, करियर तबाह। Does that sound a bit too familiar? अगर आपके घर में से भी इसी तरह की मिलती जुलती आवाज़ें आती हैं तो आइए मैं आज आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ which is from the book called Chicken Soup for the Soul, written by Mark Victor Hansen and Jack Canfield. इस किताब में एक स्टोरी मेंशन करते हैं जिसमें जंगल के कुछ जानवर मिलकर ये फैसला करते हैं कि भाई हमें इंसानों से कुछ सीखना चाहिए और हमारे ख्याल के मुताबिक इंसानों की तरक्की की सबसे बड़ी वजह इंसानों का स्कूलिंग सिस्टम है। तो आइए हम क्यों ना एक ऐसा करें कि जंगल में एक स्कूल बना दें जिसमें सारे के सारे जानवर पार्टिसिपेट करेंगे और एक टेस्टिंग सिस्टम बनाया जाएगा जिसमें से तमाम जानवरों को गुजरना होगा अगर वो ये बात साबित करना चाहते हैं कि वो अक्लमंद है। तो जनाब उन्होंने चार सब्जेक्ट्स को सिलेक्ट किया जिसमें स्विमिंग, रनिंग, क्लाइंबिंग और फ्लाइंग का इम्तिहान होगा। तो सबसे पहले आई बारी जनाब बतख की। बतख का स्विमिंग में ए ग्रेड आया, रनिंग में डी आया, फ्लाइंग में बी और क्लाइंबिंग में एफ ग्रेड। क्लाइंबिंग में एफ लेने के बाद बेचारी बतख बहुत डिसहार्ट हुई कि मुझे तो भाई दरख्त पे चढ़ना आता नहीं, और उसको भी बहुत कोसा गया, बहुत टोका गया, उसके माँ बाप ने उसको बहुत डांटा कि भाई तुम तो बहुत ही निकम्मी और नालायक हो। इसके बाद जनाब बारी आई मियाँ खरगोश की। खरगोश का जी रनिंग में तो ए ग्रेड आया, लेकिन स्विमिंग में एफ, फ्लाइंग में एफ और क्लाइंबिंग में भी एफ। बेचारा नफ्सियाती मरीज़ बन गया, लोकल अस्पताल में दाखिल हो गया और सारी उम्र यही ताने सुनता रहा कि तू तो अव्वल दर्जे का जाहिल है, तुझे जीने का हक ही नहीं होना चाहिए। उसके बाद बारी आई ज़ीब्रा की। ज़ीब्रा का स्विमिंग में सी ग्रेड आया, रनिंग में बी, फ्लाइंग में बेचारा फेल हो गया और क्लाइंबिंग में भी फेल हो गया। इसको इसके पेरेंट्स ने कहा कि तुम्हें ट्यूशन की ज़रूरत है और तुम फ्लाइंग की ट्यूशन लो। तो जी बतख को लगाया इसका टीचर कि तुम इसको एक्स्ट्रा आवर्स पढ़ाओ और इसको किसी ना किसी तरीके से, हमें नहीं पता फ्लाइंग तुमने सिखा के छोड़नी है, क्योंकि आखिरकार इसने पास होना है ना, फेल तो नहीं हो सकता हमारा बच्चा। और इसके बाद बारी आई जनाब शाहीन की। नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। शाहीन का स्विमिंग में एफ, रनिंग में एफ, फ्लाइंग में ए और क्लाइंबिंग में डी। शायद आप हैरान हो रहे हो कि क्लाइंबिंग में डी कैसे आ गया शाहीन का।
वो इस तरह कि जब दरख्त पर चढ़ने की बारी आई तो शाहीन तो जल्दी से उड़ता हुआ दरख्त के ऊपर जाके बैठ गया, लेकिन टीचर ने उसको यह कहा कि बेटा आप आउट ऑफ करिकुलम काम कर रहे हैं, आपने बिल्कुल उसी तरह से अपने पंजों के साथ चढ़ना है जिस तरह से गुलहरी और बंदर और बाकी जानवर चढ़ रहे हैं। तो शाहीन बार बार इंसिस्ट करता रहा कि भाई मैं इनसे ज़्यादा जल्दी ऊपर पहुंच सकता हूं, अगर आपका मकसद वाकई ट्री को क्लाइंब करना है तो मैं तो जल्दी जा सकता हूं। लेकिन टीचर ने कहा बेटा मेरे से ज़्यादा सियाणे बनने की ज़रूरत नहीं है, आप ज़्यादा ओवर स्मार्ट ना बने, जो कोर्स वर्क बताया गया उसी के मुताबिक काम करो। समझ आई? नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बस। और आखिरकार फ्लाइंग स्क्विरल जो एक अजूबा नुमा जानवर है, उसका स्विमिंग में डी, रनिंग में सी, फ्लाइंग में सी और क्लाइंबिंग में ए आया और इसको क्लास में फर्स्ट प्लेस पे आने का अवार्ड मिला। तमाम जानवरों को कहा गया कि तुम सबको चाहिए कि तुम फ्लाइंग स्क्विरल की तरह बन जाओ। आप में से जो पेरेंट्स मेरी बात सुन रहे हैं, क्या आपको इस कहानी में कुछ सिमिलैरिटी नज़र आ रही है? आइंस्टाइन ने कहा था कि everybody is a genius, but if you जज a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid. बात दरअसल ये है कि हम लोग अक्सर औकात बच्चों को पढ़ाई पढ़ाई के नाम पर बेचारों का कॉन्फिडेंस शैटर करके रख देते हैं और जो उनका नेचुरल टैलेंट है उसको कहीं ना कहीं हम दबा देते हैं, उनकी क्रिएटिविटी का भी बेड़ा गर्क कर देते हैं। बिल्कुल इसी तरह से हमारे बच्चे भी जीनियसेस होते हैं। हर बच्चा किसी ना किसी एतबार से एक्सपर्ट होता है, लेकिन अगर हम ये चाहें कि हमारे बच्चे बिल्कुल हर किसी की तरह बराबर हो जाएं तो ऐसा फिजिकली पॉसिबल ही नहीं है। अगर आपका बच्चा किसी सब्जेक्ट में फ़ेल होता है तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो बेचारा नकम्मा है, नालायक है। हो सकता है वो किसी और सब्जेक्ट में बहुत बेहतर हो जिसमें दूसरे इतने अच्छे नहीं हैं। अब इमेजिन करें बड़े बड़े राइटर्स और पोइट्स को अगर जज किया जाता उनकी अलजेब्रा पे या उनकी कैलकुलस पे या उनकी फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री पे, तो ज़्यादातर इनमें से बड़े बड़े अदीब और शायर फेल हो जाते, लेकिन उन्होंने जो महारत अपनी फील्ड में हासिल की उसका कोई मुकाबला नहीं है। इसी तरह से कोई अगर मास्टर शेफ़ है, कोई बंदा जो है वो कोई आर्टिस्ट है, कोई बंदा स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने कुछ उनको टैलेंट्स दिए हैं। मैं पेरेंट्स को ये बात याद दिलाना चाहूँगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो उनके सहाबा थे वो सब के सब बहुत डिफरेंट थे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु जितनी अहादीस उन्होंने कलेक्ट की और किसी ने नहीं की। उनका मुकाबला अगर आप खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु से करना चाहेंगे तो खालिद बिन वलीद से तो एक हदीस भी नहीं आ रही। लेकिन क्या हम ये कहेंगे कि उनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है इस्लाम को? नहीं, हम ऐसा बिल्कुल नहीं कह सकते। जो जंगी कारनामे खालिद बिन वलीद के हैं वो किसी और के नहीं हैं। इसी तरह से आप देखें कि सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान हैं, अब्दुर्रहमान बिन औफ हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, इन्होंने जो माली कॉन्ट्रीब्यूशन इस्लाम के लिए की वो और किसी ने नहीं की।
ऑन the other hand आपके पास सैयदना बिलाल हैं रज़ी अल्लाह जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज़्ज़िन थे। इतने अमीर तो नहीं थे क्योंकि पहले ग़ुलाम हुआ करते थे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनकी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। और इसी तरह आप नाम गिनते चले जाएं, सलमान फ़ारसी हैं, सुहैब रूमी हैं, the list goes on. हर किसी की कॉन्ट्रीब्यूशंस अपने हिसाब से हैं। सो अगर हमारा बच्चा किसी एक फील्ड में अच्छा है, हमें चाहिए कि हम उसको उसमें नर्चर करें, उसमें मज़ीद डेवलप करें ताकि वो उस फील्ड में मास्टरी तक पहुंच सके। ये तमाम बातें मैं आज आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस लॉकडाउन की सिचुएशन के अंदर हमारे घरों में बच्चे इस वक्त स्कूलों के होमवर्क्स कर रहे हैं और अपने एग्जाम्स की तैयारियां हो सकता है कर रहे हैं, हो सकता है वो इस वक्त समर वेकेशन मोड में आए हों, लेकिन पेरेंट्स से गुजारिश ये है कि आप उनके ऊपर बजाय सब्जेक्ट्स को ठोंसने के, let this be an opportunity for them to learn naturally. Natural learning कब होती है? जब पेरेंट्स बच्चों के साथ इन्वॉल्व होते हैं, उनके साथ डिफरेंट एक्सपीरियंसेस को शेयर करते हैं और उनको कॉन्फिडेंस देते हैं। बच्चों को कॉन्फिडेंस कब मिलता है? जब आप उनको अडल्ट्स की तरह ट्रीट करते हैं। तो take this opportunity to get your kids involved in social work, helping each other out, घर के अंदर काम करने में उनसे हेल्प करवाएं। अमेरिका में एक ऑर्गेनाइजेशन है पी ट्वेंटी वन के नाम से, partnership for twenty first century learning. वो लोग कहते हैं कि हमारे जो यंगस्टर्स हैं उनको जो सबसे ज़्यादा असेंशियल स्किल सिखाने की ज़रूरत है वो कौन से हैं? वो केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ्स नहीं है, वो हैं oral communication, collaboration, leadership, creativity, problem solving. ये सारे स्किल्स एक बच्चा कैसे सीखता है? प्रैक्टिस से। जब उसको इस किस्म की इन्वायरमेंट्स दी जाती हैं, जब वो टीम स्पोर्ट्स खेलता है, घर के अंदर डिफरेंट किस्म की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करता है, लोगों के साथ बातचीत करता है, तब वो ये स्किल्स को इन्हांस और डेवलप करते हैं। तो अगर आपका बच्चा कॉन्फिडेंट है, अगर आपके बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी है और अगर आपने अपने बच्चे को ठीक एथिकल मॉरल वैल्यूज़ दिए हैं, आप उसको किसी सिचुएशन में डाल दें, इंशाल्लाह वो बहुत कामयाब होगा उस फील्ड में। याद रहे कि हमने अपने बच्चों को लर्निंग सिखानी है, उनसे रट्टे नहीं लगवाने। I know कि आजकल स्कूल्स की शायद रिक्वायरमेंट यही हो कि रट्टे लगा लगा के बच्चा पास हो जाए, लेकिन अगर आप अपने बच्चों का फ्यूचर वाकई में बनाना चाहते हैं तो उसके लिए we have to teach them how to learn. So guys, आज की बात का मकसद ये था कि घर में बच्चों के साथ एक नेचुरल लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए जहाँ पे वो प्रैक्टिकली आपके साथ मिल के चीज़ों को लर्न कर सकें और थोड़ा सा ज़रा हाथ हल्का रखें। I hope कि आज की बातों से आपको फ़ायदा हुआ होगा।
दीन की बातें फैलाना सदका जारिया है। सवाब की नीयत से इसे दूसरों को भी शेयर करें। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें।